भारतिय सौंदर सास्त्र में जो एक important theory है वो है रस theory ठीक है तो मैंने बताया थे कि दो प्रकार के theoretical दो प्रकार के गरंत है हमारे भारतिय सौंदर सास्त्र में एक सास्त्र गरंता दूसरा लक्षन गरंता जो है theoretical चीजों के बारे सैद्धांति द्यूरी के बारे बात करता है लक्षन गरंता टेक्स्त जो एक विसेश्च प्रकार की कलाकों विसेश्च प्रस्तियों में उनको क्या है ना बहतर बनाने के लिए उनका मूल्यांकन करने के लिए त्योरी जी गई उनको अपका अपका य है चाटांग है अलंकार है रिती व्रत्ती है विश्ण धर्मों तफ्रां नहीं आपके लक्ष्न ग्रंथ के तहटा आते हैं और आपका जो आपके जो टेक्स्ट है वूँ आपके रसच्योरी और ज्वनी सिद्दान है ठीक है तो रसच्योरी के बारे महाँच्मा बात करेंगे तोदा सा फ्लोरी को तो आपका टाच ते दान कि दान किसे लिखेंगे इसे लिखेंगे किसे अर्वके तो रस्षिद्दान्त या रस्थ क्योरी को पहली बार भरत मुनी ने अपने प्रशिद्ध गरंत भरत नाट्टे शास्त्र में इंट्यूस किया था 1st century AD किया था था थी के तो इंट्यूस वाई भरत मुनी उनका जो फीमस बुक ता वो क्या था भरत नाट्टे शास्त्र भात नार्थ्य शास्त्र को पर्स्ट सेंचुरी एडी के आसपस लिखा गया था और नायंथ सेंचुरी जब ध्वनिसिद्दान्त आया था अनंद बद्ना ने नायंथ सेंचुरी धन्यसिद्दान्त को दिया था उससे पहले भारत्य सौंदर या संस्त्र के इत्यास में कोई भी मेजर स्क्रीर्टिकल टेक्स नहीं है तो यह आपका पर पर यह सेंचुरी कि और असकोna DAVID पना क्योंकि वारटमुनी सारी कलाओं पर लिखना चाहते थे वार्तमुनी books एक एसा ठेक्ष्ट लिखना चाहते जो सारी कलाओं कलाएं जिससे लावानभित हो थारी कलाओं को जिससे उध्धार हो तो इसलिए उन्ह Metallic नाष्ट को भारती संद्रम में सारी कलाओं की माता की रूप में समझा जाता है क्योंकि सारी कलाओं का उद्वब मंदिर से हुआ और मंदिर में देवी देवताओं की अर्चना पूजन के साथ में जो निरत्य और वाद्य की शुरुवात हुई थी और निरत्य ही पहले हमारे जो भारती परिपेक्ष में निरत्य ही पहले नातक का शुरूप था निरत्य नाट्त का रिख न परेपक्ष को बनाने के लिए इस एस्ट को लिखा इसको पंचम वेद भी कला जाता है कि इसे अगर वेद उपनेशाद के बात किया तो वहां पर जो जो से ज्यान की बात की वह एबस्ट थ्यों है वह जो निर्गून की बात की है लेकिन निर्गून को क्या है स्वेल्स को नहीं सम्झाल जा सकते हैं देवीदेवताधों की कलपना की देवी देवताधों को मानभी मुधाया गेया उनकी पूजा आरादना की मंद्रों में पूर्या आरधना किकी गई थी किक कर से कलाओं के माध्यम Ahí ठीज यग्यावन होते ही ते साथ में कलाहों के माध्यम से उनकी न क्यायना के जो सिंबल्स को आरादा जाता था अनको उनको पouक्स के जाता था तो इस तरह से जो दुरलाव जो अबस्ट्रैक्ट COB पहंचाने के लिए इस नाट्रास्ट्र को लिखा गया और जो डिर्टी कि कलाओं को समर्पित हैं और कलाओं की जो मदर है नाट किया थिक्षाज तो इसलिए इसको पंचम वेध भी कहा जाते है ठीक है पंचम वेध का मतलब यह पांचम वेध है जो आत्म ज्ञान को परमात्मा के ज्ञान को जो जन साधान तक पहुंचाने का लिए जन साधान को उसे लावाने में तो इसलिए पंचम वेदवीत को का गया है ठीक है अब यहां पर जो इस भरतनात्य शास्त्र में बेचिकली 26 चैप्टर्स हैं इसके क्या है न फिटाइस 26 चैप्टर्स चैप्टर्स यह है एक थेटर की नाटक की प्रत्तिक टेक्निकल्टी के बारे में बात करता है ठीक है यह नाटक में जो एक अभिनेता को एक्टिंग कैसी करने चाहिए और उसके बाद उसका क्याता हो चाहिए स्टेज कैसी होने चाहिए हर एक टेक्निकल्टी के सैद्दांतिक और टेक्निकल्ट पक्च के बारे में यह बहुती इस्पस्ति इसमें जो सबसे इंपोर्टेंट वो है रस फ्योरी ठीक है तो हम इसके बारे में चाहिए तो इसमें भरत मुनी ने एक फेमस नाटिशास्ता के फेमस लोग है उसको मैं आपको समझा तो वो अगरम समझ जाए तो रसकरी को समझ जाएंगे तो वो है आपका वे भाव अन्नु भाव और यह जी क्यारी भाव तैन्यो गाव द्रस्त निस्पत्ति विभाव अन्वाव विवचारी भाव तैन्यो गाव द्रस्तति यह इनका जो रसिद्धान को समझाने वाला इक स्लोग है इससे पहले भरतमुनी है इस हईव आपकी बात करते हैं ठीक है इस अस्लोग समझाने से पहले हम एक और प्वॉंट पर बात करते हैं वो है आपका इतना यह हो गया है स्पार्म जिसक्ति हो कि इस्थाई भाव भरत्मनी कहते हैं कि हमारे यूमन्स के आठ इस्थाई भाव होते हैं ठीके हम बारी बारी से बिन्निम्द प्रस्पितियों में इन इस्थाई भावां को को अपने अंदर प्रकट्क करते हैं तो इनमें से कभी हम खुश और खुष होते हैं कभी भायरीत होते हैं यह क्या ना सब प्रत्य की व्यक्ति के अंदर मौजूद होते हैं और वारी वारी से विन्ट प्रस्विट्यों पर जागवदुन्य यह कहते हैं कि इस थाई भाव जैसे हम नॉर्मल लाइप में अगर हमारे मन में कोई गुस्से का भाव आता है तो वो रस की अनुभूती नहीं है ठीक है वो भाव है लेकिन किसी भाव को किसी कलाकृति के माध्यम से जब जागरत किया जाता है किसी कलाकृति के माध्यम से किसी भाव को प्रकट किया जाता है किसी नाट्य के माध्यम से किसी संगीत के माध्यम से किसी कित्र के माध्यम से को इस थाई भाव हमारा जागरत होता है तो वहां पर जो अनुभूती हो रस के अनुभूती होती ठीक है तो इसलिए बहुत मुहीं ने कितने स्थाइब बताएं देखिए आपका आठ बताएं पहला कौन सा है रती और इसको ज़रा मिटा देते एक वर इसको द्वाद लेकिए थाइवाव तो इस्थाइभाव और रस इस्थाइभाव आपका है रती रस द्वाद रस यह ज्रंगा है इस्थाइभाव कौन सा है हास है आप अस्याभ आपश्याभ शौग कारों शौग आट हरुन रस साह साह वीरत प्रोद्र प्रोद्र रोद्र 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 रोद्रुप कहते भी ना भाया भायानक प्रोद्र प्रोद्र गुप्सा वीवत्स विष्मया अधुप्स प्रोद्र रोद्र अधुप्स प्रोद्र प्रोद्र जैसे अगर रियल में अगर हमारे सामने भूत आ जाए तो हमें जो भय होगा उसको में एंजॉय नहीं करेंगे ठीक है लेकिन जब होरल मूवी देखते हैं तो उसको में एंजॉय करते हैं क्योंकि हमारी पक्का पता है कि वो नकली है तो भूत पर दे पर हमारा कुछ जागरत होते हैं और वहां पर हम पास्नली अटेश्ट है तो उनको हम एंजॉय नहीं करते हैं वहां तो हम घवरा जाते हैं ठीक है ओके लेकिन जब उसी फीलिंग्स हो क्यायना किसी कलाकृति के माध्यम से कृतिम रूप से क्रेट के जाता है तो वो हमारे लिए रसी के अन होता है हाश्य जब किसी फिल्म में किसी नाटक में किसी पेंटिंग में कार्टून के माध्यम से जब हमें जंग किया जाता है तो वहां पर हमें हाश्य रस्पाप्त होता है शोक कोई ट्रजडी होती है जैसे हमलेट के जितने भी कहना उसके आं त्रेक्स कितने भी नाटक तो उसके बाद जो क्या है ना के शोग के शोग की फीलिंग क्रेट की जाती है अलाके माधिया विरस जैसे आपका बावली फिल्म है तो जब वीरस के पर आपको ते क्रोध करता है तो हां रॉद्र है ठीक है भाए और देखते हो ठीक है जगुफसा भीवत्स जगुफसा भीवत्स गिल्टी गिल्ट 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 है ना जब हमें आ अलो बता है विश्मय आश्या चकत हो जाना ठीक है कैसे किस्त भगवान ने जब आपना विश्यूरूप दिखाया तो अज़्यूरूप अनुबत होई थीक है निरवेद अविद्वक्त ने बदाया कि सारी फीलिंग्स कि आए ना कि बारी बारी से जब टेन हो जाए या पर एक साथ हो जाए तो उसके बाद हम शान्त हो जाते तो शान्तरस कोई भी जब भावना नहीं होती तो शान्तरस या फ तो इस थाइवाव इस के लिए ओके तो अभी हम नेक्ट जाते हैं लोग पर ठीक है हां समझ मारा है ओके कि विभाव अनुख भाव यह जिए चारी भाव पैंड योग गा दर्स तो यहां पर देखिए विभाव अनुखारी भाव ठीक है तो यहां पर देखिए विभाव अनुखारी भाव थीक है कि विभाव का मतलब है यहां पर अभीनेता थीक है यह अभीनेता के एक्टर हां ओके अनुखार का मतलब क्या है एक्टिंग अभीनेत थीक है एक्टिंग के तीन पार्ट है नंबर वन अंगिका नंबर टू वाचिका नंबर थ्री और आर्या ओके और व्यवचारी भाव नंबर यहां पर है ए दी और सी व्यवचारी भाव ओके तो किसी भी खेटर में किसी भी प्ले में किसी भी नत्य में जो में जो एक्टर होता है ज्यसे आपके लिए शिव जी का तांडव लेथे यह अक्षर आए न बहुत नाटरें मिन तब यह जो डांस कॉंप्ले में को दिखा जाता है तो वहां पर जो शिव जी का जो जो एक्टर शिव जी का विने कर रहा है या शिव जी का रूप दारान प्या वो तब वह अननभाब मेंस अग्टिंग अब जो भी कर रहा है जो भी उसकी बॉडी लेंग्वेज आंगे का वाला भाज का जो वह डायलोग बोलना है जो वह वाज का आ गया आर्यम इस तो जो भी कोस्चिम पहना वुगा है उसने जो क्याना के जटाएं उपसे नाग गले में या फिर कहना दुद्दाच बंदे हुए हैं ब्राइक चाला पहने हुए है तो वह सारा कहना आहार्यम आ जाएगे तो अंगेका बाज का आहार्य यह एक्टिंग ओके व्यवचारी भाब में आता है व्यवचारी भाब में कुछ ऐसी जो फीलिंग्स हैं जिसका जो किसी भी वरकों पार्ट की सेंटर्ल फीलिंग से कोई कोई कनेक्शन नहीं लेकिन उस व्यूवर को उसमें इन्वाल्व करने के लिए मदद करते हैं पर एक्जामपल जैसे माली शिप्राणी चल जाए ठीक है भीट उससमें और यह दो 9 लो जो जो चैनि कि विवर को एक गंदितालि उसमें जो एक हो आपकल जया हो तो ब्रेक करता है मजाद कम हो उत्यक्ण से उक्सकी क्ला किसी भी मिठाई में बहुत मिठाई है उसमें थोड़ा सा का मदध कमृट्ट देन तोड़ा सा क्याने कि नीवू डाल दिया तो नमस का मिठाई से कोई सम्मन नहीं लेकिन क्याने उसके मीठेपन में एक जायका पैदा कर दिता है और एक अच्छा एक्जामपल है कि जो फुरानी मूवी से उनमें क्याने एक साइड में मजाकिय होता था जैसे असरानी है जोनी लीवर है जोनी वाकर है या ओम प्रकास ठीक है ये सारे मजाकिया स्भीस में जैसे आपका अहीर राजा मूवी है तो उसी एक से आपका रहल में इसकी जो अशन होले का सिरा SARAH इस ना का ज़्योंका दर्सक हैं वो फड़ा-light हो जाते हैं और उनको लगता है कि उनकी जीवन से अबने तकानी है वो involved हो जाते हैं तो विवाब, अनवाब, विवचारी भाब सैयोग गाद्र सनिस्पत्ति इन फीनों के सैयोग से क्या होता है रसकी निस्पत्ति होती है हुआ है वह भाव जागों यागृत होता है और अ में उस रसे की आन्द की प्राप्त उस एसेक रिलाईट की प्राप्त होता है। इसमा अविनव गुप्त एक मेडिवल स्कॉलर है जिन्हों ने यह कहाता कि तहीं से हमें भाव की प्राप्ति नियुक्त भाव तो हमारे अलेडी मौझूद है क्या करता केवल उनको अलग अलग कर देता है कि जब किसी स्वेत रंग की प्रकाफ को प्रजियम से बोजाब जाए तो साथ रंगों विख्यों